दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज मैं बात करूंगा bitcoin के प्राइस के बारे में कि आप देख रहे हैं कि bitcoin का प्राइस जो है वो धीरे धीरे ऊपर बढ़ रहा है और उम्मीद की जा सकती है कि ये bitcoin का प्राइस कहां तक जा सकता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। दूसरी मैं बात करूंगा इसमें एक ऐसे कॉइन की जिसने 2020 से लेकर आज तक 2024 तक सात लाख सत्रह हजार परसेंट का profit किया है। तो आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए और मैं लास्ट में बताऊंगा वीडियो के लास्ट में कि वो कॉइन क्या है और उसके बारे में मैं आपको डिटेल में कुछ न्यूज़ लूंगा। थोड़ा सा दिमाग लगाइए और आप देखिए कि सोचिए कि वो कॉइन क्या हो सकता है। तो मैं सबसे पहले बात करूंगा आपको आज bitcoin के प्राइस के बारे में बात करूंगा, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि भैया क्रिप्टो करेंसी में अगर काम कर रहे हैं तो आपको पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास कंट्रोल है तो आप 100% क्रिप्टो करेंसी में सक्सेस हो सकते हैं, नहीं तो ये क्रिप्टो करेंसी जो है वो अर्श पर भी ले जा सकती है और आपको फर्श पे भी धकेल सकती है। तो चलिए मैं सबसे बात पहले बात करता हूं आपको bitcoin के प्राइस के बारे में। मैं आपको स्क्रीन पे दिखाना चाहता हूं कि bitcoin का प्राइस अभी आप देखिए कि काफ़ी ठीक चल रहा है, काफ़ी ठीक आ गया है। फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास चल रहा है, फोर्टी थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास चल रहा है। ये bitcoin जो था ये करीबन पहुंच गया था फोर्टी थ्री सेवन थाउजेंड के आसपास, इसने ऊपर टच किया, लेकिन उसके बाद थोड़ा सा इसने करेक्शन लिया और फिर थोड़ा सा ऊपर उठ रहा है। दोस्तों इसके पीछे रीज़न क्या है वो मैं आज आपको क्लियर कर देता हूं कि क्या रीज़न चल रहा है। और जैसा कि मैंने एक लाइव सेशन किया था अभी कुछ एक दो दिन पहले, जिसमें मैंने आपको उस समय तुरंत बताया था कि grayscale की पीछे कहानी क्या चल रही है। grayscale जो है वो लगातार जो bitcoin था वो बेच रहा था कॉइन बेस के ऊपर, और आपको बताऊं कि कुछ अननोन वॉलेट्स में भी bitcoin जो थे वो ट्रांसफर हो रहे थे। वो अननोन वॉलेट क्या थे वो मैं आपको बता दूं कि वो इंस्टीट्यूशनल बायर्स थे, ये नहीं था कि वो केवल सेल हो रहे थे, वो ट्रांसफर हो रहे थे अननोन वॉलेट में, मतलब इंस्टीट्यूशनल जो वायर हैं वो उसको बाई कर रहे थे। तो यहाँ अब जो खबर आ रही है वो मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि grayscale ने अभी देखा जा रहा है कि करीबन चार लाख नब्बे हजार bitcoin जो है वो अभी होल्ड किए हुए हैं और grayscale का जो सेल करने का प्रोसेस है वो अब बहुत ही ज़्यादा स्लो डाउन हो गया है। तो यहाँ मैं आपको न्यूज़ दिखा रहा हूँ जिसकी वजह से आप देख रहे हैं कि bitcoin के प्राइस जो हैं वो धीरे-धीरे आगे बढ़ रहे हैं और उम्मीद ये की जा रही है कि bitcoin का प्राइस जो है वो bitcoin का प्राइस जो है वो करीबन करीबन अब आपको देखने को मिल सकता है कि ये चौवालीस हज़ार या पैंतालीस हज़ार तक इसको जाना चाहिए विद इन वीक, क्योंकि जिस तरीके से ये धीरे धीरे बढ़ रहा है। अब मैं आपको अगली खबर दिखाना चाहता हूं जो बहुत ही खास आ रही है। दोस्तों अब एक बहुत अच्छी खबर आ रही है, वो मैं आपको लेके चलता हूं हांगकांग की। और हांगकांग आप देख रहे होंगे कि काफ़ी सारी कंपनियां जो हैं वो ETF दायर कर रही हैं। तो अब जो खबर आ रही है वो हांगकांग की तरफ से आ रही है और हांगकांग ने भी अपना ETF दायर कर दिया है। वहाँ की एक बहुत बड़ी एक कंपनी है जिसका नाम है हार्वेस्ट, वो मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूँ कि ये इन्होंने ETF यहाँ दायर कर दिया है। और आपको बता दूं कि हांगकांग जो है वो एक उपनिवेश है चाइना का, एक तरीके से चाइना का ही कंट्रोल चलता है, लेकिन उनका अपना कुछ रूल्स रेगुलेशन है। तो हांगकांग थोड़ा सा अलग है, लेकिन इसके पीछे भी जो है वो चाइना का हाथ लगता है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें चाइनीज़ ही हैं काफ़ी सारे, हांगकांग में इंडियन भी हैं। तो इन्होंने जो है अभी ETF दायर कर दिया है और उम्मीद करते हैं कि आपको पता है कि अगर ETF और कंट्रियों में भी आएगा, जैसा कि उम्मीद कर सकते हैं कि इंडिया भी अगर समझदारी दिखाएगा तो ETF लेकर आएगा, तो यहाँ के लोग भी जो है वो सेफ तरीके से bitcoin में या ETF में काम कर सकते। दोस्तों तीसरी खबर भी हांगकांग की तरफ से आ रही है और देखिए वहां जो है एक बहुत अच्छा रूल्स रेगुलेशन उन्होंने लगाया है Cryptocurrency exchanges के ऊपर। और उन्होंने कहा है कि भैया अगर आप crypto exchanges में काम करना चाह रहे हैं या जो काम कर रही हैं वहाँ एग्जिस्टिंग crypto exchanges हैं, उनके लिए एक रूल उन्होंने पारित कर दिया है कि आपको करीबन 50% जो आपका फंड है जो आप कस्टमर से ले रहे हैं उसका इंश्योरेंस लेना बहुत ही ज़रूरी है। तो इससे क्या होगा कि करीबन आपका 50% जो फंड है, जो कस्टमर्स का फंड है, वो तो कम से कम सिक्योर हो जाएगा, क्योंकि काफ़ी सारी एक्सचेंजेस जो हैं वो आपने देखा होगा कि बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम में हो जाती हैं, नीचे डाउन हो जाती हैं। FTX उसका एक एग्जाम्पल है। तो उन्होंने ये रूल निकाल दिया है कि आप जो है वो अगर कोई भी एक्सचेंज चला रहा है तो आपको 50% का आपको उनसे इंश्योरेंस लेना पड़ेगा, मतलब 50% आपका जो फंड है, जो कस्टमर्स का फंड है, उसको सिक्योर करना पड़ेगा थ्रू इंश्योरेंस। दोस्तों अब जो खबर आ रही है वो बहुत अच्छी आ रही है और आपको पता होगा कि 2020 और 21 में गूगल ने क्रिप्टो के ऐड जो थे वो बंद कर दिए थे और उसने अपने जो रूल्स रेगुलेशन बनाए थे उसमें क्लियर कट कह दिया था कि हम कोई भी इस तरीके का ऐड जो है वो गूगल पर नहीं चलाएंगे। तो अभी गूगल ने अपनी पॉलिसी जो है वो चेंज कर ली है, क्योंकि इतने सारे ETF आ रहे हैं और इतना अच्छा पॉजिटिव माहौल चल रहा है bitcoin का और क्रिप्टो करेंसी का। तो यहाँ मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि ये कॉइन bitcoin मैगजीन की तरफ से एक खबर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि गूगल ने रिवाइज किया है अपने जो एड पॉलिसी है उसको, और उन्होंने अलाउ कर दिया है bitcoin ETF को एडवर्टाइज करना, और बहुत सारी कंपनियां अपना एडवर्टाइजमेंट जो है वो दिखाने भी लगी हैं गूगल पर। तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है bitcoin और क्रिप्टो करेंसी की।
दोस्तों, अब मैं बात करता हूं अपने टेलीग्राम ग्रुप के बारे में, और जिन्होंने टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन नहीं किया है उनको मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप ज्वाइन कर लीजिएगा। मैं आपको अभी स्क्रीन पर दिखाना चाहता हूं कि हम किस तरीके के सिग्नल देते हैं और किस तरीके का profit जो आता है। तो लेटेस्ट सिग्नल मैं दिखाता हूं, वो हमने दिया था मानता का, और यहां आप देख सकते हैं कि मानता का जो profit हुआ है वो करीबन करीबन फोर्टी परसेंट हो रहा है। मैं स्क्रीन पर आपको दिखाना चाहता हूं कि ये फोर्टी परसेंट जो है वो एक दिन और दो घंटे लगे हैं, फोर्टी परसेंट आपने profit कमाया है। तो मैं आपको वैसे ही नहीं बोलता कि आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, आप फ्री में ज्वाइन कीजिएगा, और अगर आपको अच्छा लगता है तो आप हमारा PREMIUM ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इस तरीके के profit जो है वो मैं आज बोल रहा हूं केवल केवल एक एग्जाम्पल के लिए। ऐसे profit हम आपको डेली के डेली देते हैं, कभी दस परसेंट भी होता है, कभी बीस परसेंट भी होता है, कभी पचास परसेंट और हंड्रेड परसेंट के भी सिग्नल्स आपको मिलते हैं। और हमारी जो एक्यूरेसी है वो आप देखिए कि नाइन्टी से नाइन्टी फाइव परसेंट है। मतलब पूरे महीने में अगर हमने चालीस, तीस, चालीस अगर आपको सिग्नल दिए हैं तो उसमें से हार्डली तीन या चार ऐसे सिग्नल होंगे जो स्टॉप लॉस हिट करेंगे, बाकी के बाकी आपको profit ही देंगे। तो भैया अगर कोई ये दावा करता है कि मैं हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट सिग्नल दे रहा हूं तो वो झूठा है, वो एक तरीके से आपको एक तरीके से स्कैम कर रहा है। यहां हम आपको सच्चाई दिखा रहे हैं, और हम यहाँ हर महीने अपनी रिपोर्ट भी जो है वो हम टेलीग्राम चैनल पर डालते हैं, जिसमें हम आपको दिखाते हैं कि हमने कितने सिग्नल दिए, कितने स्टॉप लॉस हुए और कितना profit हुआ। दोस्तों, जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में बताया था कि भैया अगर आपने दो हज़ार बीस में अगर किसी कॉइन में इन्वेस्ट किया हो और वो कॉइन हो बढ़ गया हो सात लाख सत्रह हजार परसेंट आगे बढ़ गया हो, तो उस कॉइन का नाम बताइए। आपके बहुत सारे जो क्रिप्टो करेंसी से जुड़े हुए हैं लोग, उनके दिमाग में एकदम आ गया होगा, लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जो नए हैं, जो देख रहे हैं, उनको नाम नहीं आया होगा, तो मैं उसको रिवील कर देता हूं। उस कॉइन का नाम है SHIBA INU. दोस्तों, अगर मैं बात करूं SHIBA INU के बारे में तो अभी बहुत अच्छी खबर आ रही है, और वो ये है कि करीबन करीबन यहां देख सकते हैं कि आठ सौ मिलियन SHIBA INU जो है वो मूव हुए हैं एक अननोन वॉलेट में। तो यहां आप देख सकते हैं कि डेली के डेली काफी सारे जो है SHIBA INU जो है वो खरीदे जा रहे हैं, ट्रांसफर हो रहे हैं मिलियंस में और बिलियंस में। तो यहाँ आठ सौ बिलियन SHIBA INU जो है वो एक तरीके से ट्रांसफर हुए हैं। दोस्तों, अब मैं अगर बात करूं कि भैया अगर आपने एक हज़ार डॉलर दो हज़ार बीस में अगर आपने लगाए होंगे SHIBA INU में, तो आपको उन एक हज़ार डॉलर का आज की तारीख में कितना पैसा बन गया होगा, तो इसके बारे में मैं आपको दिखाना चाहता हूं। एक न्यूज आ रही है जिसको मैंने आपके सामने पेश किया है। तो यहां इन्होंने पूछा है कि how much could you make, कितना बनाया होगा। दोस्तों यहां देखिए, आपको मैं क्लियर कट दिखाना चाहता हूं।
कि जो कैलकुलेशन जो इन्होंने करके दी है वो करीबन आ रही है 116 बिलियन डॉलर। एक हजार डॉलर का 116 बिलियन डॉलर बनाया है। मैंने यहाँ कैलकुलेट किया क्योंकि काफ़ी सारे जीरो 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 लगे हुए थे, तो यहाँ ये सीधा सीधा आ रहा है 116 बिलियन डॉलर बनाए। तो दोस्तों भैया अगर आपने 100 डॉलर भी लगाए होते तो क्या हालत होती, आप थोड़ा सा इमेज इमेजिन कीजिएगा। और अगर आपने 10 डॉलर भी इसमें लगाए होते उस समय तो आप इमेजिन कर सकते हैं। तो जिन्होंने एक हज़ार डॉलर लगा दिए SHIBA INU में, उनके तो बल्ले बल्ले हो गए होंगे। दोस्तों काफ़ी कुछ इस तरीके की अपडेट जो है वो हम आपको देते रहते हैं और कुछ मज़ेदार खबरें भी देते हैं जिससे आपको क्रिप्टो करेंसी के बारे में प्रॉपर नॉलेज होती रहे और आप समझदारी के साथ आगे बढ़ते रहें। और हमारी कोशिश यही रहती है कि हमारी जो फैमिली है वो हमेशा अच्छा कमाते रहें और अच्छा सीखते रहें। दोस्तों मैं कोशिश करूंगा कि SHIBA INU की तरह कुछ और कॉइन भी अगर आपके सामने आते हैं तो हम आपके सामने लेकर आएं, जिसमें आप बहुत ही अच्छा profit जो है 2025 तक बना सकते हैं। दोस्तों अब मैं बात करता हूं कि bitcoin जो है ऑल टाइम हाई जो है वो कब तक हो सकता है, क्योंकि अगर सेवेंटी थाउजेंड डॉलर जो है अगर नहीं पहुंचा bitcoin तो बहुत ही लोगों में निराशा रहती है, क्योंकि लोगों ने काफ़ी महंगे भी खरीदे हैं। तो दोस्तों निराश होने की ज़रूरत नहीं है, 2024 के लास्ट तक आपको ये bitcoin जो है वो करीबन करीबन अस्सी हज़ार डॉलर से लेकर एक लाख डॉलर तक आपको देखने को मिलेगा। ये मिनिमम लिमिट बता रहा हूँ, मैक्सिमम लिमिट तो इसकी भैया दो लाख पचास हज़ार डॉलर तक की है, जो लोग प्रेडिक्ट करते हैं। बहुत सारे लोगों ने ये प्रेडिक्शन किया है, ये मेरा ही प्रेडिक्शन नहीं है। तो दोस्तों अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर पर, टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, सभी पर फॉलो कर लीजिएगा। टेलीग्राम पर भी आपको फॉलो कर लीजिएगा, मैंने जैसे दिखाया था। इन सब की हमने लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो जाइए और फटाफट इसको फॉलो कीजिए। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, और अगर भैया पसंद नहीं आया हो तो डिसलाइक करने में बिल्कुल भी संकोच करने की ज़रूरत नहीं है। आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं कि आपको क्या चीज़ पसंद आ रही है वीडियो में और क्या चीज़ नहीं पसंद आ रही है और क्या चीज़ देखना चाहते हैं, तो हमारी टीम ये स्टडी करके हमें बताएगी और हम कोशिश करेंगे वो चीज़ आपके सामने लेकर आए। तो काफ़ी कुछ अपडेट न्यूज़ हुई, अगली बार फिर किसी नई ताज़ा अपडेट के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।